बोलो जुमा chemistry दोस्तों बोलो जुमा chemistry क्या हल चाल दोस्तों कैसे हैं आप लोग? चले भाई तो भाई साथ दिवाली आ चुकी है और दिवाली आ गई है और हम लोगों ने अपनी घरों में भाई साथ सफाई करना शुरू कर रहे हैं अब यह जो सफाई का जब खेल होता है तो वहाँ पर दोस्तों हमें सीखने लाएगे concept होता है क्या concept of entropy हम लोग भाई साब देखिए हर जागे chemistry ढूनी लेते हैं कि भाई साब कोई भी तिवहार हो कोई भी occasion हो कोई भी event चल रहा हो वहाँ पर भाई साब हम लोग को chemistry अपनी मिल जाती है मजा जहां ढूनोंगे वहाँ मिलेगा पढ़ाई जहां ढूनोंगे वहाँ मिलेगा तो वाई सब आज हम लोग अपने thermodynamics के series में बहुत ही important बचों concept को देखने वाले हैं अगले concept को समझने वाले हैं first law of thermodynamics के सारे सवाल सब कुछ हो चुके हैं आज दोस्तों एक बह देवांस और नीड के सवालों में इस पूरी पूरी चीजों को आज हम लोग clear करेंगे ठीक है बचों देखें इंट्रॉपी का concept यह कैसा concept है जो की physics की thermodynamics सो उतना आदा नहीं आता है chemistry में ही आता है और enthalpy तो पूरी तरह से बिटा सिर्फ और सिर्फ केमिस्टी का ही पार्ट ह तो first law of thermodynamics physics में भी है chemistry में भी है लेकिन यह entropy का जो concept है यह और enthalpy mainly बचो chemistry का यह exclusive part हो जाता है तो कैसे इसको समझना है क्या इसका मतलब है आए चलिए बच्चों सारी की सारी चीज़ों को हम लोग समझते हैं क्या बात है बहुत अच्छी बात है तो भाई साब सबसे पहले हमा जारा तातपर होता है कि entropy is the measure of entropy is the measure of degree of randomness, disorderness, present in system किसी भी system में बच्चों किसी भी system में जो system के जो constituents हैं जो particles है या जो भी elements है जो system से बने हुए वो elements वो constituents पार्टिकल कितने जादा unorganized हैं कितने जादा disordered हैं कितने जादा बच्चों randomness उनके अंदर है इस चीज़ का measurement क्य होता है सर entropy ठीक है मतलब समझे बचा कितना जादा chaos इस system में वो chaos का बेटा जो होच-पोच है जितनी जो भसड है उसकी measurement को क्या कहते हैं सर entropy अब सवाल बच्चों यह आता है कि सर यह भसड हो गई यह randomness हो गई यह disorderness हो गई यह जो chaos हो गया इसकी measure करनी के आवशक्ता क्या ह है दोस्तों इसको measure करनी की आवशक्ता इसलिए है क्योंकि इसी के तौरा हम लोग concept of spontaneity के बारे चर्चा करेंगे अब यह concept of spontaneity क्या होता है बेटा concept of spontaneity जिसके कारण यह entropy का concept इजात किया गया है उसको आई समझते हैं देखिए दुनिया में कुछ process ऐसे होते हैं जो अप अपने आप सर expand कर जाती है गयास होती है वह अपने आप expand कर जाती है हमें उसको करनी के लिए सर कोई बाहर से बेटा महनत और प्रेत्न करने की आवशक्ता नहीं पड़ती है लेकिन बच्छो लेकिन बच्छो समझेगा अगर मैं चाता हूं सर कि ice जो है सर अगर मैं चाता हो सकती है आंसर है नहीं आप चाहते हो कि सर आइस अगर रूम टेंपरेटर तो आपको उसके लिए एक अलग से मशीन नहीं लगानी पड़ेगी आपको उस रूम को ठंडा करना पड़ेगा आपको फ्रिजर लगाना पड़ेगा तब जा घर के वहां पर आइस फ्रीज आउट होगी तो वहां पर हमको मेहनत करनी पड़ेगी बाहर से बेटा वर्क करना पड़ेगा बाहर से हमको पूरी मशीन लगाने पड़ेगी फ्रीजिंग ओफ वाटर रूम टेंप्रेचर पर अपने आप बिना किसी एक्स्टेनर सपोर्ट कर नहीं होगा तो ये क्या है नॉन स्पॉंटीनिस प्रोसेश इसको कराने के लिए आपको बाहर से फ्रीजर लगाना पड़ा है तो ये नॉन स्पॉंटीनिस प्रोसेश ये बहारी प्रयास के यह अपने आप नहीं होता है लेकिन expansion of gas क्या है sir spontaneous process अपने आप हो जाता है तो दुनिया में कुछ process ऐसे होते जो अपने आप होते जैसे gas का expansion पानी का उपर से नीचे गिरना हमारे मन का मचलना पढ़नी में पच्छा मन नहीं लगता है sir लेकिन मचलता बहुत है मन सब खेल कूद में बहुत जाता है जैसे मेरा मन करीना कफूर कट्रीना कैफ की तरफ अपने आप चला जाता है तो मन का मचलना पानी का उपर से नीचे गिरना heat का high temperature से low temperature की तरफ flow करना यह सारे प्रोसेस कैसे spontaneous है अपने आप हो जाते है इनको कराने के लिए आपको बहार से जोर लगाने के अवश्यक्ता नहीं पड़ती है लेकिन कुछ अगर हमें heat को ध्यान सुना अगर हमें heat को क्या करना है ठंडी जगे से निकाल करके गरम जगे भेजना है नौर्मली हीट कहां जाती हाई से लो टेंपरिचर हम लो से scientist लोग यह जानना चाहते है कि दुनिया में कोई भी process कब spontaneous होगा कब non spontaneous होगा इसके पीछे की पहली क्या है क्योंकि first law हमको क्या बताती है सिर्फ heat और work के बीच में relationship बताती है लेकिन कब क्यू इसके बारे में नहीं बताती है कब heat इधर से उधर जाएगी कब कोई चीज अपने आप spontaneous होगा यह कैसे बना चलेगा तो इसी के बीटा सवाल के आंसर के लिए इजाद किया गया concept of क्या entropy second law of thermodynamics कहता है कि अगर किसी process की दोरान सर्जी second law of thermodynamics क्या कहता है second law of thermodynamics क्या कहता है बच्चो कि अगर बेटा कोई भी process क्या है सर्पॉन्टीनियस है सर अगर कोई process क्या है सर्पॉन्टीनियस है तो बेटा जी कोई भी process स्पॉन्टीनियस कभ होगा जब उस process की दोरान डेल्टा एस टोटल मतलब क्या सर्देल्टा स सिस्टम plus delta is surrounding कोई भी process spontaneous कब हो कब होगा जब उस process के दौरान delta is total मतलब delta is system plus delta is surrounding क्या होगा sir greater than 0 होगा तो कब कोई चीद अपने आप होगी जब ये condition satisfy होगी जब उस process की दौरान जो total change in entropy हो क्या इसा greater than 0 है अगर greater than 0 है तो sir process क्या होगा spontaneous होगा बहुत अच्छी बात है और वहीं अगर वहीं अगर कोई process non-spontaneous है वहीं बिटा कोई process अगर non-spontaneous है तो non-spontaneous process कब होगा जब उस process की दौरान बिटा delta is total delta is system plus delta is surrounding क्या हो less than 0 हो और कोई भी process अगर equilibrium कोई भी process equilibrium equilibrium मतलब ना वो आगे जाएगा ना पीछे जाएगा equilibrium मतलब ना वो process आगे जाएगा ना पीछे जाएगा वो जहां है वहीं रुका रहेगा ना हमको खेलने का मन कर रहा है ना हमको पढ़ने का मन कर रहा है यह equilibrium है इस्थिरता हम chemistry में कहते हैं स्थिरता कोई भी process अपनी जगे पे जड़ है इस्थिर है ना आगे जा रहे ना पीछे जा रहे ना उसका आगे जाने का मनने पीछे जाने का मनने तो कोई प्रोसेस अगर equilibrium में है तो कोई भी चीज equilibrium में कब होगी जब उस process की corresponding बेटा डेल्टा हैस टोटल क्या होगा सर जीरो होगा जब उस process की दौरान सर डेल्टा हैस टोटल क्या होगा सर जीरो होगा तो यह सर जी यहाँ पर फंडा है किसी भी process की दौरान अगर बेटा जी डेल्टा हैस टोटल पॉजिटिव है तो spontaneous होगा negative है non spontaneous होगा और अगर बेटा जी ज आता है अब सवाल यह कि सर पहली बात तो इंट्रॉपी है क्या दूसरी चीज़ क्या है कि सवाल इंट्रॉपी किस पर डिपेंड करती है और तीसरा सवाल क्या है कि हम निमेरिकल की पॉइंट ऑफ व्यू से इंट्रॉपी चेंज को कैल्कुलेट कैसे करेंगे तो आज हम पुरा इंट्रॉपी को उधेड़के रख देंगे चली सर तो जैसा मैंने बताया कि सर इंट्रॉपी क्या है सर इंट्रॉपी एक थर्मोडायनमिक फंक्शन है यह सर हंड्रेट परसंट सर यह स्टेट फंक्शन है और सर हंड्रेट परसंट यह एक्स्टेंसिव थर्मोडाय तो इसका तातपर क्या है दोस्तों आप अपने रूम को देखिए अभी समय आपके घरवाले आपके मम्मी पापा लोग क्यूं दिवाली में बेटा सफाई कर रहे हैं अपकर दिवाली में लक्ष्मी मया कब आती है जब आपका रूम मयी साफ सफाई होता है भाई देवी मॉतली माता तो टभी आएगी जब आपका रूम साफ सुत्रह stock तो देवि माता को बुलाने के लिए लक्षमी गनिश को बुलाने के लिए तो अभी आपके रूम की इंट्रॉपी क्या है सर बहुत बहुत ज्यादा है और आपका तो मन करता है कि इंट्रॉपी और बढ़ती जाए आप तो चाहते हो आपका रूम और ज्यादा अनॉर्गनाइज हो जैसे कि मेरे रूम में क्या है मेरे विस्तर पर मुझे किताब भी च चाहिए मुझे मेरे विस्तर पर ही सब कुछ जूते भी चाहिए सब कुछ मुझे अगल वगल चाहिए क्योंकि मैं भी अपनी इंट्रॉपी को सर बढ़ाना चाहता हूं तो हमारा और आपका जो नैचुनल फिनॉमना क्या है कि सर हम चीदों को सर अन और्गनाइज करना चाहत अगर माल लीजे हमने किसी गैस को सर अगर माल लीजे हमने किसी गैस को सर अब बता-इए क्या है अगर मैंने इस गैस को विटार रिलीज कर दिया अब यह ग्यास फूरे रूम में फ्यली अब इसकी Morocco में फैल गी। तो बेटा एक चीज समझिए आपको कहां पर मज़ा आएगा सर आपको कहां मज़ा आएगा आपको किसी छोटे ग्राउंड में खेलने में मज़ा आएगा या आपको किसी बड़े ग्राउंड में खेलने मज़ा आएगा सर सीरिसी बारे सर बच्चों को जितना बड़ा संभव है उतना ज्यादा वह इधा उदर उर्याइंड कर सकता है दोड़ा भाग सकता है सब क्योस मचा सकता है तो बड़े कंटेनर के अंदर इंटोपी अधिक होगी ग 10 क्या उदर इंटोपी को होगी हमारा दिमाग कभी विठा concentrate नहीं करना चाहता है हमारा दिमाग क्या चाहता है इधा उदर भटकना चाहता है क्योंकि हमारी दिमाग अपनी entropy को बढ़ाना चाहता है हमारी जो खुद की personality वो क्या है वो भी entropy बढ़ाना चाहते है हम अपने room को सर chaotic करना चाहते हैं chaos मचाना चाहते हैं गंदा करना चाहते हैं तुकि room की entropy बढ़ाना चाहते हैं तीसरी चीज ग्यास हमेशा expand क्यों करती क्योंकि expansion से volume बढ़ता और अधिक volume में gas के movement अधिक हो सकती तो वहाँ पर भी entropy बढ़ती है तो मुटा मुटा बेटा entropy किन किन चीजों पर करती है सर वह अभी हमने आपको बताया सचीज है ठीक है entropy क्या है is the measurement of degree of randomness or disorderness in system disorderness randomness किसके system के particle की अगला पॉइंट क्या है सर फैक्टर्स ओन विच entropy depends सर इंट्रॉपी हमारी किस किस चीज पर करती है बच्चों देखिए जब ही भी हम पढ़ाई सवाल के point of view से बातचीत कर रहे है जब हम सवाल के point of view से बातचीत कर रहे है तो कौन-कौन से important key points है जिसके उपर entropy depend करती है वो सर देखिए सबसे पहली चीज़ entropy बेटा जी किस पर depend करती है physical state पे यह सारे points आपको no down करने because they are very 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 important दो तरह के सवाल आते एक theoretical एक numerical दौनों बेटा competition में सवाल आते है तो theoretical points के लिए आपको यी सारे points एकदम systematically इसी sequence में आपको याद रखने है और सारा बेटा concept आपको सिखा देंगे कोई भी exam के सवाल का concept आपसे मिसर नहीं होगा इसकी guarantee है तो सबसे पहली ची physical state मतलब क्या कोई चीज अगर बेटा ग्यासिय state में होगी तो उसकी entropy बहुत अधिक होगी किससे लिक्विड से और लिक्विड की इंट्रॉपी बहुत अधिक होगी किससे solid से बेटा जी याद रखना ग्यास की तुलना में liquid की इंट्रॉपी negligible है और लिक्विड की तुलन इसमें movement अधिक होती है, motion अधिक होता है, इसलिए उसकी entropy अधिक है, solids are rigid, solids अपनी जगे पर rigid होते हैं, उनके अंदर entropy movement कम होता है, motion कम होता है, वो अपनी जगे स्थिर है, वो सादू महात्मा जैसे तबस्या कर रहे हैं, वो चीज़ है, solid, तो उनकी entropy कम होती है, ठीक है, यहीं से एक example याद आता है, किसी इंसान की entropy बहुत जादा हो जाती है, तो जजज साब कहते हैं, चलो बेटा, तुम्हारी entropy कम करते हैं, तुमको काल कोटरी में डाल देते हैं, कोई इंसान बहुत जारा जब एकदम अलाड़ हो जाता है, एकदम खुला साड़ की तर हो जाता है, बहुत crime करने लगता है, तो इंसान लगते हैं, भया, तुम्हारी entropy बहुत बढ़ रही है, तुम्हारी सैतानी बहुत बढ़ रही है, चलो तुम जेल के अंदर चलो, तो जेल के इंदर जाने पर हम उसकी entropy कम करते हैं, खुँकि इतनी जारा उसकी entropy बढ़ एती है, आज ये क बहुत अच्छी बात है तीसरा पॉइंट बहुत ज़्यादा सीजव आते है इस शीज़ के अचा परॉइंटॉ केमिकल रियाक्शन की तौराँ अगर मैं इंट्रॉफी, चेंज मेजर करना है तो कैसे मेजर करते हैं बेटा किसी भी chemical reaction के दोराण अगर हम entropy change measure करना चाहते हैं तो हमें ये देखना होता है कि उस chemical reaction के दोराण जो product बन रहा है product में कितनी ज़ादा gas है मतलब reaction के दोराण हमको gas के number of moles को बेटा देखने पड़ते हैं मैंने क्या बोला reaction के दोराण हमें क्या compare करना पड़ता है gas के number of moles को बेटा compare करना हो तो बाकि solid liquid जाए तेल लेने उससे कोई मतलब नहीं है reaction के दोराण gaseous number of moles को हमने देखना पड़ता है gas के number of moles number of moles, number of moles of gas ये हमको देखना पड़ता है जितनी ज़्यादा ग्यास के नंबर ओफ मोस होंगे जिस साइड भी उस साइड बिटा इंट्रॉपी अधिक होगी जैसे कि अगर हम बिटा कार्बन को बन कर रहे हैं तो ये तो सॉलिड है ये गैस है और ये गैस है तो मोर और लेस यहाँ पर बिटा इंट्रॉपी में बहुत ज़ादा बदलाव नहीं आ रहे हैं क्योंकि नंबर ओफ मोस ओफ गैस क्या है दौनों तरफ बिटा जी सेम है लेकिन वहीं दोस्तों अगर ये सीन है तो यहाँ पर बच्चों हम कह सकते कि यहाँ पर दो मोल है और यहाँ पर एक मोल है तो बिटा जी इस रियाक्शन में सर इंट्रॉपी चेंज पॉजिटिव होगा ठीक है इस रियाक्शन में सर इंट्रॉपी चेंज बहुत ज़ादा नहीं होगा ठीक है लेकिन इस रियाक् reaction entropy increases with increase in gaseous mole ठीक है सर जैसे से पेटा gas की most increase करेंगे वैसे वैसे entropy भी हमारी बढ़ेगी बहुत अच्छी बात है अगर मान लीजे हमाई पास दो compound है अगर मान लीजे पेटा हमाई पास दो compound है तो किस compound की सर entropy अधिक होगी सबसे पहले physical state देखो बट अगर physical state भी में तो किसके entropy अधिक होगी जितना जादा complex molecule होगा प्रॉब्सकंट सबकोई मेरे साथ बोलो जितना जादा complex molecule होगा उसकी entropy अतनी अधिक होगी जैसे कहिं कि बेटा जी ओजेंग्यस की entropy ओट्व से दिखोगी CO2 की entropy सर CO से अधिक होगी ये चीज़ या रखना है एक मोल CO2 की और एक मोल CO में बेटा CO2 की entropy अधिक होगी CO से क्यों क्योंकि जितना बड़ा molecule होगा जितना complex molecule होगा जितना अधिक उसका molecular weight होगा उतने जादा उसमें electron, proton, neutron होगे और जितने जादा electron, proton, neutron उतना आदा chaos उतना आ और संख्या बढ़ने से भी entropy हमारी बढ़ जाती है जैसे हमारे इलावाद का प्रसिद संगम बाबा दुनिया में इससे आरा entropy कहीं नहीं पाई जाती है जब होता है संगम तो भाई साब एक ही दिन में दो करोन लोग गंगा जी में डुपकी लगाने चले आते हैं तो भाई उस दिन ऐसा मतलब भाई साब एक अजीव से औरा होता है अजीव सी शक्तियां होती है कि आप जाते हैं आप नहीं इतना अच्छव अच्छा लगता और चुप चाप घर में चले आते हैं घर में आने के बाद अस तरण सो लेते हैं और बस कौम टón इसी तरह से वैशनो दिवी की जब दर्शन करने जाते हैं, ऐसी बीटा शक्तियां आ जाती है अपने पास, कि आराम से हम लोग माता के दरबार में चले जाते हैं, तो वो सब चीदे हैं, तो संगम में तो इतनी भ्याना क्योस होता है, इतनी बंपर इंटरॉपी होता है, कि अगर माली जीं हमाँ पास कोई element मिलता है अगर माली जीं सुपिऩे किसी element के अलग अलो ट्रॉप के entropy के सरसीन क्या होता है तो किसी element के अलग अलो tractsory entropy के सरसरीण क्या होता है आइए आपको बताता हूँ देक हुप बेटा पहले तो ये टेबिल लिख लो कि सर इंट्रॉपी ओफ ग्रेफाइट इस मोर देन इंट्रॉपी ओफ डायमंड बहुत बड़ी बात तुमको लिखा रहा हूं मैं ठीक है अगली चीज इंट्रॉपी ओफ वाइट फॉस्फोरस इंट्रॉपी ओफ रेड फॉस्फोरस इंट्रॉपी ओफ ब्लाक फॉस्फोरस इंट्रॉपी ओफ मोनो क्लिनिक सल्फर इंट्रॉपी ओफ रॉम्बो हीड्रल Sulfur ठीक है सर ये चीज़ सर आपको याद रखेंगे सो अलग-अलग Allotrops की Entropy का सर सीन क्या होता उसको आई ही चलिए हम लोग समझाते हैं तो चलिए एक एक करके सारे points को समझते हैं सबसे पहले बिटा Diamond versus Graphite को आई ही समझते हैं बिटा दिको Diamond क्या होता सर सर हार्ड होता है तो वहाँ पर Atoms बहुत strongly Covalent bonds से बने होते हैं लेकिन Graphite में भी क्या होता सर strong bonding होती है सर लेकिन Graphite में जो layer structures होती है उनके बीट में weak forces इसलिए ग्रेफाइट की जो layer से देखें move और जहां कहीं भी movement होगा वहाँ पर entropy हाई होगी सबसे पहले चीज समझो कि इनमें reactivity का order क्या होता सर इनमें reactivity का order होता है सर white phosphorus सबसे दर reactivity white phosphorus तो ऐसा है कि उसको में निकालो अपने आप पकड़ देता हवा में आप पकड़ देता कहें क्यों कैसे कि सर white phosphorus इसलिए आग पकड़ देता है क्योंकि white phosphorus के अंदर oxygen से react करने की tendency बहुत अधिक है वह अपने आप से बड़ा परेशान होता है वाइट phosphorus में सर पी-4 arrangement है और यह जो पी-4 arrangement है सर इसमें इतना ज़्यादा अंगल स्ट्रेंड है कि यह फटना चाता है यह फटना चाता है यह सर फटना चाता है ठीक है यह सर अपने आप में सर फटना चाता है और तुरंद इसलिए सर highly reactive है और वहीं black phosphorus में बात के तो सर यहाँ पर 3D arrangement होता है यहाँ पर 3D arrangement होता है यह उतना ज़्यादा reactive नहीं है reactive नहीं है मतलब यहाँ पर atom strongly bonded है atom strongly bonded है तो movement कम होगी movement कम होगी entropy less होगी सीरी सी बात white phosphorus more reactive है उसकी entropy अधिक है black phosphorus less reactive है उसकी entropy कम है red phosphorus में क्या होता सर लीनियर structure होता है सर red phosphorus में क्या होता है सर linear structure होता है यह सर मारा है इस तरह सर red phosphorus रहेगा सर उसमें सर यह linear structure रहेगा उसमें भी bonding है उसमें भी bonding है ठाहिए उसमें भी bonding है लेकिन वहारा पे सर जो bonding है वो white phosphorus में comparatively more stable है white phosphorous angle strain उसमें नहीं है sir white phosphorous में तो enormous angle strain है वो तुरंट react करना चाहता है वो तुरंट move करना चाहता है motion में आना चाहता है वो तो उसकी entropy बहुत अधिक है black phosphorous में सबसे hard bonding है तो वहाँ पे sir कम reactivity, कम motion है कम entropy है और red phosphorous उसमें बीच का केल है वो react करता है लेकिन थो अधिक है activation energy के बाद ठीक है अब आते है बीटा monoclinic और rhombohedral में बीटा याद रखना rhombohedral is more stable rhombohedral वाला जो sulfur होता है बीटा more stable है, more stable है तो इसमें bonding तगड़ी है, more stable है तगड़ी bonding है, तगड़ी bonding है तो movement कम होगा, movement कम है तो इसकी entropy कम होती है, तो rhombohedral की entropy कम है और monoclinic की entropy ज़्यादा है अब मैं अपने बच्चों को एक चीज़ बताना चाहता हूँ, to be very frankly, बेटा, देखो मैं आपके साथ एक्दम दोस की तरह सर बात करता हूँ, मैं यह phosphorous और black phosphorus जो जितना reactive है, जो जितना reactive हो, उतना चंचल है, जो जितना reactive होतना चंचल है न, जो जारा चंचल होगा, उसकी entropy अधिक होगी, और जो कम reactive है, वो एक दम दादाजी की तरह चुप चाहब चेर पे बैट करके अकबार पढ़ रहा है टीवी देख रहा है जो कम रियाक्टिव हो चुप चाब दादा जी की तरह सुबह बस कुरसी पे बैठ गया है अकबार लेके बैठ गया उसके अंदर चंचलता उसके अंदर इसलिए उसकी इंट्रॉपी कम है तो बना इसको कैसे आ रखें तो मैं इसको कैसे आ रहता थाओ राजा रॉंब्ड हीड्र मतलब कैसे राजा पर और राजा जादा मूव करे करेंसा राजा तो भाई बैठा रहे जाओ राजा तो अपने सिंहासन बैठा रहेगा ए दासी जाओ चाय लेकर आओ ए भाई जाओ ज़रा नाच की दिखाओ खुद धोई नाचता है खुद धोई नाचेगा तो राजा तो चुपचा बैठा रहता है बैठा रहेगा तो उसकी इंट्रॉपी कम होगी और मोनो क्लिनिक यह बिचारा सैनिक के जैसा है तो इसकी इंट्रॉपी इसको काम धंदा करना पड़ेगा राजा के लिएक दम कंदम ताल करके दिखाना पड़ेगा तो इसकी इंट्रॉपी हाई होगी ठीक है तो राजा सलफर की इंट्रॉपी कम होती हो और मोनो क्लिनिक सलफर की सार इंट पर depend करता है, और entropy किस पर depend करेगा, सबसे पहले physical state, फिर temperature, reaction में gas के number of moles, ठीक है, उसके बाद क्या है sir, ideal gas की case में sir, expansion, मतलब gases की case में volume बढ़ने से भी, in case of gas, entropy is directly proportional to volume, ठीक है, तो gas के number of moles पर depend करेगा, और इसके अलाबा, जो same physical state के molecule है, उन में complexity पर जिसका molecular weight अधिक होगा, उसके entropy भी अधिक होगी, ठीक है, और उसके बाद अलग-अलग allotrops, उनने आपको रटा दिया, ठीक है sir, तो हमाई जो दो सवाल थे, उन दो सवालों के साथ देखिए, हमने answer आपको बता दिये है, क्या हमने आपको बिटा दो सवाल बता है, सबसे पहले तो entropy क्या होती है, दूसरी बिटा entropy किसपे depend करती, इन दो चीजों को sir, हमने आपको बता दिया है, बहुत अच्छी बात है, अब बिटा बात आती है sir, तीसरी बात, अब सर आती ही सर माय पास कैसे तीसरी बाद क्या अब सर माय पास आती ही सर तीसरी बाद क्या सर कि entropy change को calculate कैसे करेंगे और यह सर बड़ा important point है entropy change को सर calculate कैसे करेंगे यह सर बड़ा important point है पूरा-पूरा discussion इसी पर ही रहेगा entropy change को कैसे calculate करें पूरा का पूरा सर डिस्केशन इसी पर रहेगा कि सर इंट्रॉपी चेंज को कैसे सर क्यालकुलिट करें पहले एक बस इस लाइन को लिख लिए उसके बाद टेंशन खतम बस एक लाइन को सर लिख लें और उसके बाद सर देखें टेंशन खतम क्या सर लाइन लिख रहे हैं हम क्रिस्ट लायन और अमोरफस क्या होता है। ने क्रिस्टलाइन और अमोरफस क्या होता है। था इसे साथ। Kraft uh जहते हृ आप शुमाचूल में जाते हैं और ब्रेेचर गृडंड ने कंत्प होते हैं तो वह था क्या crystalline solid ऐसे solid जिन में पार्टिकल एकदम smoothly बिटा एकदम पूरी पूरी एकदम बढ़ियां से सर एकदम well-defined manner में arrange well-defined manner में arrange होते हैं एक regular pattern में arrange होते हैं तो वह थे crystalline solid crystalline solid की इंट्रॉप भी काम होते है और amorphous solid में constraint particle एकदम well-defined manner में होते हैं और amorphous solid में constraint particle highly unorganized होते हैं तो entropy amorphous solid की crystalline solid से हमीशा जादा होगी सीधी सी बात है अब यहां पर एक चीज़ समझे कि अगर हम crystalline solid की बात करते हैं crystalline solid भी कैसा perfectly crystalline solid जिसमें zero defect है so entropy of perfectly crystalline solid at zero Kelvin zero Kelvin समझ रहें एक ऐसा temperature जो zero Kelvin है zero degree नहीं zero Kelvin temperature बढ़ने से kinetic energy भरती है लेकिन temperature zero हो गया है तो kinetic energy भी zero हो गई है तो molecules constraint particle के अंदर motion zero है तो आपने पहली बात तो crystalline solid लिया zero defect वाला perfect crystalline solid और उसका temperature भी क्या कर दिया zero Kelvin कर दिया तो ऐसी स्थिति में entropy क्या होगी सर जीरो होगी ऐसी स्थिति में entropy क्या होगी सर जीरो होगी यह चीज़ समझेगा ठीक है बस बिटा जी यहीं हमारा third law of thermodynamics है और बस इसके बाद हमें इसको कभी भी और पढ़नी के अवशक्ता नहीं पढ़ती है चली सर आगे बरते हैं वापस अपने entropy प्रवर हम लोग आते हैं तो बिटा जी सवाल यह आता कि सर हाउ टू navy इंट्रॉपी में कर सवाल बच्चों यह आता कि सर हाउ मेंकिल इंट्रॉपी इंट्रॉपी ओ प्रॉआ अब जो मैं बाते बोलूगो ना they are very very important और जिन बच्चों के अंदर patience है क्योंकि जो बच्चे एमाली सुर वीडियो सिर्फ चला करके सोस्ते की सब तो आता है वो चले जाएं कोई दिक्कत नहीं लेकिन जो बच्चे जाए चाहा उनलाइन हो जाए हर जगे सदेखी सीन यहीं है ठीक है किसी पर बटा कोई दिक्कत नहीं है किसी के ओपर कोई फोर्स नहीं होता है हर कोई इंसान अपने हिसाब से जिन्दगी में डिसेजन लेता है and every decision is respectable हर डिसेजन के हमें आपके रिस अभड़ इसमें बहुत मैस लेवल की तो यहां कोई आपना इसमस्टा समझते है किसे나ं धा यह जो चीज है यह बहुट इंपरिंट और इसमें बहुत मैसेड लेवल कशों जो ता है आईए सर समझते हैं सर देखें entropy change को सर कैसे measure करें तो बेटा जो entropy change का जो formula है सबसे पहली चीज़ समझें entropy क्या है सर? state function है entropy क्या है सर? state function है अब चुकि entropy state function है और जैसा मैंने आपको बताया था सर u हो गया जितने भी state function होते हैं उनमें जो formula होता है अलग प्रोसस के लिए जैसे work done का reversible के लिए अलग formula, irreversible के लिए अलग लेकिन state function के लिए ऐसा नहीं होता है state function में सिर्फ single formula होता है तो बेटा entropy के लिए जो formula होता है वो होता है सर हमारा क्या? delta s ab delta s ab बराबर dq reversible upon t a से b तक entropy change के लिए जो formula होता है वो यह होता है dq reversible upon t अब यह formula अपने आप में बहुत सारे सर सवालों को पैदा कर रहा है क्या सवालों को पैदा कर रहा है? सबसे पहला सवाल यह formula सर बहुत सारे सवालों को सर पैदा कर रहा है क्या पैदा कर रहा है? सबसे पहला सवाल क्या पहला सवाल कि भाईया जी अगर हमारे को process reversible है तो entropy change हम कैसे निकालेंगे उस reversible process में जो भी heat change है उसको T के साथ integrate करके sir, DS निकल आएगा लेकिन अगर मान लीजिए sir लेकिन sir, अगर मान लीजिए sir अगर मान लीजिए sir हमारा जो process वो irreversible है तो ऐसी situation में ऐसी situation में entropy change कैसे calculate करेंगे ऐसी situation में entropy change कैसे calculate करेंगे तो बेटा सबसे पहले समझे entropy change को calculate तभी किया जा सकता है जब आपके पास DQ reversible हो मैंने क्या बोला समझना जड़ा entropy change को calculate entropy change को calculate तभी कर सकते हो जब आपके पास DQ reversible हो अगर irreversible delta Q है तो आप entropy change को directly calculate नहीं कर पाएंगे आप उस entropy change को indirectly calculate कर सकते लेकिन directly उसको बेटा आप calculate नहीं कर पाएंगे indirectly तो सबको समझे लेकिन directly मेजरमेंट नहीं हो पाएगा ठीक है तो यह फॉर्मला तभी लग पाएगा वें यू हैव डीक्यू रिवर्सिबल वें यू हैव क्या सर डीक्यू रिवर्सिबल होगा तभी सर आप यह फॉर्मला लगा सकते हैं कई बच्चों का सवाल आता है कि सर अगर मालीजे सर सर अगर मालीजे सर कई बच्चों का सर अगर माली जो माहाँ पास सर डीक्यू इर्रिवर्सबल है तो वहाँ पर क्या ये एक्वाइलिटी होगी दोस्तों बोलने में बहुत मुझे वैसा लग रहा है क्योंकि रीजन यह ना कि इस स्टेट्मेंट में ही सर गलतिया है इस मैथमेडिकल एक्वेशन में ही गलतिया है इर्रिवर्सबल हीट चेंज को इंटीग्रेट नहीं किया जा सकता है इर्रिवर्सबल हीट चेंज को सर इंटीग्रेट नहीं कर सकते तो वहाँ पर इंटीग्रेशन यह पूरा गलत है इसलिए मैं कहा थोड़ा सा भाई मुझे करने दो लेकिन मैं आपके लेवल पे सर उतर भी किया था तो वहाँ चीज यहाँ पे पहली बात Irreversible प्रास्ट में इंटीग्रेशन समभव नहीं है तो वहाँ पे आपको लेना पड़ेगा क्या delta q irreversible आप पहले तो लेके आओ क्योंकि integration वहाँ भी defined ही नहीं है अब delta q irreversible लेके आओ उसको t के साथ अब देखो चीजे और उसके बार अब यह सवाल आता है कि क्या अब यह दौनों आपस में बराबर होंगे answer है no never not answer है no never not इस बार यह दौनों आपस में बराबर ही नहीं होंगे इस बार बेटा जो delta s होगा irreversible process का वो dq upon t से अलग होगा यह सर यहाँ पर समझ दीजे तो मैंने जो इस statement दिया है वो statement को मैं बेटा चाहता हूँ कि आप लोग बहुत थंडी दिमाग से समझे क्योंकि जो इंसान बेटा काम है अपनी जिंदगी में वही statement को समझ सकता है क्या irreversible process में irreversible process में आप delta q की मदद से entropy change को measure नहीं कर सकते हो irreversible process में आप delta q की मदद से आप entropy को measure नहीं कर सकते हैं मतलब मैं समझ देना रहा है मैं क्या करूँ मतलब मैं मन करता है यह statement में मैं डूब जाओ मैं यह statement में डूब जाओ जैसे जब गीता पढ़ते ना गीता पढ़ते हैं पच्छो यकीन मानिए गीता हो गई इसी तरह से बहुत सारी चीज़े हैं गीता हमारी हो गई NCRT हमारी हो गई ठीक है रामायन बेटा हो गई ठीक है इन सब चीज़ों को आप अगर एक बार पढ़ोगे ना आपको समझ भी नहीं आएगा आप multiple line जो पढ़ते हो तो तब आपको हर line का मतलब समझ में आता है तब आपको लगता आई भाई सहाफ क्या जिन्दगी का ग्यान दिया यार इसमें भाई सहाफ क्या जिन्दगी का ग्यान दिया यार मतलब इतनी बड़ी चीज कैसे कोई सो सकता है भाई सहाफ ये mastery है NCRT में भी यही चीज़ है हमाई नीट वाले बचे जब NCRT को पढ़ते हैं मल्टिपल टाइम पढ़ते हैं 6-7-7 बार पढ़ते हैं और हर बार जब पढ़ते हैं तो उनको एक नया मतलब समझ में आता है एक नई लाइन वो क्लिक कर पाते हैं तो मैंने जो बोला कि अगर माली ये process irreversible है तो delta q irreversible की मदद से आप delta is calculate नहीं कर सकते हो delta is calculate नहीं किया जा सकता है तो सवाल यह आता है delta is irreversible कैसे measure करें बेठा delta is irreversible measure करने के लिए हमको indirectly तरीका लगाना पड़ेगा indirect तरीका लगाना पड़ेगा indirect तरीके से हम लोग वहाँ पर measure कर सकते हैं direct तरीके से measure नहीं हो पाएगा ठीक है सर ये चीज ये चीज़ समझे यही है जिन्दगी का सत्य बहुत अची बात है चलिए सर अब अगर आप मेरे से पूछोगे तो ये statement ऐसा है कि जिसमें आपको मुझे रखता है कि सर दो थीन महीना चला जाएगा समझने में तो आप इस statement को सर जैसे मैंने बोला है वैसे ही बेटा copy में लिख लीज़े और उसके बार इस lecture में आपको बेटा numerical के point of view से सारी चीज़े बताऊगा so you don't need to worry ठीक है तो बेटाची समझ लीज़े कि कभी भी हमको अगर entropy change measure करना है तो we have only this single formula हमारे पास entropy change measure करने का सिर्फ एक ही formula कौन सा यह वाला हमारे पास सर इंट्रॉफी measure करने का सर सिर्फ और सिर्फ सर एक ही formula कौन सा यह वाला ठीक है सर डेल्टा से भी बराबर integral डेल्टा क्यू अपॉन टी बस यही एक formula सर यह वाला ठीक है gustaría πैर आई चाने सर बहудए अची बात है अब सर हम लोग आगे बढ़ते हैं आब सर हम लोग आगे बढ़ते हैं क्या है सीन आ Иजरा समस्षते हैं कि है आई दोस्तों जड़ा समस्षते हैं ठीक है आई ज़र्द समझते हैं कभी भी आपको अगर entropy चेंज मेजर करना है तो आपको बेटा सिर्फ और सिर्फ और एकी फॉर्मले पर करना है कौन सा integral dq reversible upon t a से लेके b तक का integration है सिर्फ और सिर्फ यही हमारे पास फॉर्मला है ठीक है सर अब इस फॉर्मले को अगर हम लेते हैं तो इस फॉर्मले में क्या लगा दिया सर फिर्स लॉफ थर्मोडैमिक्स डीक्यू बराबर डी यू माइनस डी रव्लू अपॉन ट और अब बेटा जी समझेगा अब बच्च वि की द्ट अपहार गयाँ द डी डव्लू की जेकर पे माइनस फी डी वी अपहार टी तो यह इंटीघरेशन हमारा हो जेएगा । एन सीवी कॉंस्टेंट ही बहार चला जाएगा डी अपउन टी अन ट हो जाईगा । में लिमिट रख्खा T v अपॉन टी है माइनस माइनस प्लस P अपॉन T को में Nr अपॉन V लिख सकतो Nr अपॉन V का इंटेग्रल Nr ln VB अपॉन V यह जो बिटा इंट्रोपी चेंज का जो सबसे अधा अप्लिकेबल फॉर्मला है यह फॉर्मला कब लगाना है यह फॉर्मला हमको लगाना है for ideal gas ideal gas ideal gas कभी भी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जा रही है ideal gas कभी भी बचो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जा रही है एक पोजिशन से दूसरे पोजिशन तक जा रही है no matter process reversible जा रही है no matter process irreversible जा रही है no matter process adiabetic है no matter process isothermal है no matter isobaric है कैसा भी बिटा process हो in all ideal gas formula in all ideal gas questions in all ideal gas questions सभी ideal gas के process के लिए आप बिंदास ये formula लगा सकते हो n c v ln t v upon t a plus n r ln v v upon v आप बिटा बिंदास ये formula लगा होगे यहाँ पर यार रखना ln है अगर आप ln की जगे पर log 10 लेना चाओगे तो सभी ideal gas के process के लिए सभी ideal gas के process के लिए जब मैं सभी बोल लोना तो सभी exam में 1% भी doubt नहीं आना चाहिए सभी ideal gas के process के लिए आप entropy change इसी formula से निकालेंगे बस that's it give hat yaद रखिए है ठीक है अब कोश्चन यह आता सर्थ irreversible process में ऐसा हम कैसे कर सकते हैं देखिए बिटा अगर आपका point A और B सेम है बिटा समझे अगर आपका point A और B सेम है अगर बचो आपका point A और B सेम है तो no matter आप A से B तक reversible प्ली जाएं या irreversibly जाएं entropy चेंज से मुगा because entropy is the state function तो A से B तक चाहे process reversibly जाएं या irreversibly जाएं entropy चेंज तो सेम ही होना है तो इसलिए यह form ना reversible के लिए तो valid है और irreversible के लिए भी valid है यह हमारा क्या है sir entropy change को measure करने का indirect तरीका है यह हमारा क्या है entropy change को measure करने का indirect तरीका है ठीक है यह चीज़ समझेगा हमने यहाँ पर delta q irreversible वाला integration नहीं किया हमने reversible वाला integration किया लेकिन वह value हमारी इसके बराबर हो जाएगी बस इतने पर बिटा ध्यान रखिए जितना जादा आप जाओगे उतना सारा परिशान हो जाओगे और फिर आप माथा पकाड़ दोगे तो जितना हम आपको बोलने उत्ति ध्यान रखिए यह चीज़ भी यार रखना यह चीज़ भी यार रखना delta q irreversible upon t delta s से delta s हमारा delta q irreversible upon t से अधिक होता है और दूसरी चीज यह ठीक है यह चीज चलिए सर इसी फॉर्म में को इसा थोड़ा सा आगे ले जाते हैं तो in case of ideal gas in case of ideal gas delta s ab बराबर 2.303 n cv log based end tv upon ta plus 2.303 nr log based end vv upon va ठीक है फाई अगर सवाल में बेटा जी वॉल्यूम का डेटा दिया है तो उपर वाला फॉर्म न लगाना और बेटा जी अगर सवाल में प्रेशर का डेटा दिया तो आप नीचे अला फॉर्म न लगाना डायरेक्ट सही फॉर्म लगाने से सवाल और समय बहुत ही बिटा आप आपने जहां पर पढ़ाओगा आपको भी चीज़ पता होगा हम बस चीजों को बता रहें सर ठीक है तो सभी आइडियल कैस्ट में हम लोग इस तरह सर इंट्रॉफी चेंज को मेजर करते हैं अब यहां पर एक चीज समझेगा अगर प्रोसेस एडिया विटिक है अगर प्र प्रोसम सर इंट्रॉफी चेंज जीरो निकल करके आता है मैं क्या बूला अगर प्रोसेस एडिया विटिक है तो सर एडिया विटिक प्रोसम सर इंट्रॉफी चेंज सर जीरो निकल करके आता है लेकिन कैसा एडिया विटिक है सर रिवर्सिबल अगर वेटा जी हमाए पास irreversible adiabetic होता है तो delta s ab positive निकल करके आता है इतनी बड़ी बात है कि क्या बता है advance में इसके उपर बेटा जी direct सवाल होते है advance में इसके उपर direct सवाल होते है लेकिन भाड में जाए तेल लेने जाए advance advance पहले तो हमारे बच्चे परिसान होगे उसको पहले में सई करूं पेटा देखो reversible adiabetic में क्या होता है यहां पर हम पीवी की पार गामा वाला equation अगर लगा देते तो यह numerical हमारा integrate ओकर के 0 हो जाता है हमने कुछ कि पाल यहां था सहर entropy comedor state function जो change mean available мест जो change reversible में हो वही reversible में हो जितना entropy change reversible में होगा उतना entropy change irreversible में होगा तो ऑफ 10 जहां पर भी 0 होना चाहिए मेरे बचस इसमें परिश्यान है तो मेरे प्यारे बच्चों मैं आपको पढ़ा रहा हूं मैं कोई crash course नहीं करा मैं आपको पूरा थेओरी पढ़ा रहा हूँ और टू दी पॉइंट थेओरी पढ़ा रहा हूँ फालतू की बखवास में आपका समय नहीं खराब करता हूँ इलहाबाद से कलकत्ता जाने का जो किराया है वो हजार रुपए है अब एक इंसान आके मुझे पूछता है कि भीया जी देखे मेरी टिकट जो ही इलहाबाद से असन तक की है इलहाबाद से गौहाटी तक की टिकट है इलहाबाद से गौहाटी तक का किराया बारा सो रुपया क्यों है इलहाबाद से कलकत्ता तक का किराया हजार रुपया है तो इलहाबाद से गौहाटी तक का किराया हजार रुपया क्यों है वो बारा सो रुपया क्यों है अरे मुन्ना लाल गौहाटी अलग है कलकत्ता अलग ह मुनना लाल गोहाटी अलग है कलकत्ता अलग है जब दौनों पॉइंट्स अलग लग है तो उनका किराया भी अलग होगा बस बेटा जी यही तो यहाँ पर बात है जब हम किसी एक पर्टिक्लर पॉइंट से रिवर्सिबल एडियाबिटिक एक्सपैंशन करते हैं और उस पर्टिक्लर पॉइंट से इर्रिवर्सिबल एडियाबिटिक एक्सपैंशन करते हैं तो हमारी फाइनल स्टेट अलग लग होती है रिवर्सिबल एडियाबिटिक एक्सपैंशन में पीवी की वैल्यू और इर्रिवर्सबल एडियाविटिक एक्सपांशन में पीवी की वैल्यू अलग-लग होती है, बहुत बढ़ी बात बोल दी, रिवर्सबल एडियाविटिक एक्सपांशन और इर्रिवर्सबल एडियाविटिक एक्सपांशन में पीवी की वैल्यू अलग लग लग होती है तो चूकि PV की वैल्य अलग लगे तो points अलग लगे points अलग लगे तो इंट्रॉपी से पढ़ा रहे हैं और जो बच्चा इमानदारी से पढ़ने के लिए है आज की रेट में उसके लिए यूट्यूब बहुत कंटेंट है हर महीने कोर्स लाउंच करने वाले जगों से सावधान रहे हैं ठीक है यह चीज़ लेकिन भाई सबको जरूरी है पैसा बहुत जरूरी ह जो पैसे बिना पैसे में जो situation होती है वह हम समझ रहे हैं ठीक है तो पैसा भी जरूरी है सर आप किसी को भी सर आप ब्लेम नहीं कर सकते हैं आपकी पिता जी का बिना पैसे के लिए काम करेंगे अगर आपके पिता जी बिना पैसे के लिए काम करेंगे तो आपकी पढ़ाई लगopardy आपकी पीस कैसे चलेगी तो जो teacher पढ़ाता है कहीं पर भी जो teacher बेटा पढ़ाता है कहीं पर मीदगे वह भी बिना पैसे की कैसे बढ़ा सकता आप इसको कैसे सब्सक्राइब ये expect कर सकते हैं कैसे expect कर सकते हैं हम तो चलिए अभी थोड़ी बहुत पुरानी सेविंग्स अपना घर चला रहें लेकिन आगे कैसे चलेगा नहीं संभब नहीं संभब लेकिन आपको मैंने वादा किया हुआ है कि आपके सेलेक्शन तक मैं तक ये बंदा पूरा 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 फ्री ओफ और सारा कंटेंट द चाहता हूं सर मैं YouTube पर अपना फेमस होना चाहता हूं मुझे यहां पर फेम का मैं भूका हूं आप देखिए मेरे वीडियो पर देखिए आड भी चलते हैं बॉनिटाइज़ेशन भी होता है बहुत पैसा नहीं आता है जितना हम लोग यहां पर एक मतलब साल में कमाते हो उ जहां पर देखिए सच्चाई है ठीक है फेमस हर कोई नहीं होता है सब्सक्राइज हर कोई फेमस नहीं होता सब्सक्राइज पूरे पूरे इंडिया में सिर्फ और मुझी पर दस लोग होंगी जो YouTube में एजुकेशन से कमा रहे होंगे और कोई नहीं कमाता है तो यह अलग हा भाई हम उतने बड़े धर्म परमात्मा नहीं है और हम थालतू का ग्यान भी नहीं हम देख रखते हैं ठीक है यह चीज़ है तो everything is important लेकिन मैं आपके साथ साथ देखें पूरी इमानदारी के साथ जितना मुझे ग्यान आता हो सारा ग्यान में आपको उडेल करके इसलब जार्णा पड़ेगा कुछ थोड़ी है चीजी चली सर आते हैं तो बहुए जैसे कलकत्ता अलग है और उनको किराया अलग होगा से reversible adiabatic expansion और irreversiblekre anh expansion में final state अलग-अलग होती है तो डेलटाइस कैसे सेम हो सकता है अगर आप make sure करो कि से जो आप reversibly यहां से आतक हो वैसे ही आप irreversibly भी उसी point प्रावगी तो चाहें irreversible adiabetic expansion हो और compression हो, delta is positive आता है, सभी irreversible process के लिए delta is positive होता है, कितनी बड़ी बातें बोल दी, ध्यान से वीडियो को repeat करके, slow motion में करके सुनना, 2x speed से इस तरह की बड़ी-बड़ी important बातें निकल जाते हैं, ठीक है, वीडियो तुबारत से सुनिए, और उसको note down करिएगा, ठीक है, यह चीज़, चलिए सर, तो adiabetic में सर, दीखे, scene ही होता है, reversible isothermal में क्या होगा सर, reversible isothermal में क्या होगा, सर, isothermal case में temperature constant होगा, तो delta is AB, will be only 2.303 nr log base 10 vv upon va, reversible isochoric में क्या होगा, सर जी, isochoric में volume सेम होगा, तो यह term 0 हो जाएगा, volume सेम है, तो log 1, log 1 0 होता है, तो सिर्फ temperature का time बचेगा, 2.303 nr, ncv, log base 10, tv upon ta, ठीक है सर, तो इस तरहीके से इन formula का use करके, तुम्हें बेटा चीज़ों को calculate करना है, adiabetic case में क्या होता है, मैंने आपको सीधे सीधे reserve बता दी, सर, यह आता है, ठीक है, यह चीज़, अब यहाँ पर थोड़ा सा बैक चलते हैं, यहाँ पर से थोड़ा सा बैक चलते हैं, क्या, यह entropy का concept आया क्यों, spontaneity चेक करने के लिए, spontaneity कैसे चेक करते हैं, delta s system से, और साथ साथ क्या delta s surrounding भी देखना है, कभी भी सर, अगर हमको delta s surrounding निकालना है, तो बैटाची याद रखना, delta s surrounding कैसे हम निकालेंगे, सर, delta s surrounding हमीशा निकलेगा कैसे, dq surrounding upon t surrounding से, और बैटाची ध्यान रखना, temperature surrounding का हमीशा constant है, global warming को हम नहीं consider कर रहे हैं, temperature surrounding का भीटाची अमीशा constant रहेगा, और dq को integral q हो जाएगा, तो delta q a b, delta q a b surrounding upon t surrounding, delta q a b surrounding upon t surrounding, और delta q a b जो surrounding है, surrounding में जो भी heat आ जा रही है, वो कहां से आ रही, system से आ जा रही है, system और surrounding एक दूसरे के संपर्क में, system ने जो छोड़ा, वो surrounding ने catch किया, surrounding में जो छोड़ा, वो system ने catch किया, तो जो भी heat loss, जो भी heat change surrounding में हो रहा है, वो क्या है, inverse of delta q system, वो क्या है sir, inverse of delta q system, upon t surrounding, बेटा समझना, मैं दुकंदार हूँ, मैंने 1000 रुपे की साड़ी बेची, मैं दुकंदार हूँ, मैंने 1000 रुपे की साड़ी बेची, मैंने 1000 रुपे की साड़ी बेची, तो मेरे पास क्या हूँ, cash 1000 रुपे बढ़ा, लेकिन ग्राहक के लिए क्या हूँ, उसने 1000 रुपे की साड़ी खड़ी थी, तो उसका 1000 रुपे घटा, तो यही तो है, जो system देता है, वो surrounding लेता है, और जो surrounding के पास आ रहा हूँ, वो है जो system छोड़ता है, तो दौनों में बेटा inverse relationship होता है, ठीक है, यह चीए, तो delta q surrounding क्या है, minus delta q system, तो सभी cases में, in all cases, delta s surrounding, चाहें कुछ भी हो, in all cases, in all cases, मैंने क्या बोला, in all cases, delta s surrounding, कहां से निकलेगा, minus delta q system upon t surrounding से ही निकलेगा, यह always लगेगा, in all process, delta s surrounding का, आपने हमीशा बेटा ऐसे ही निकालना है, और इससे हमको एक चीज़ समझ में आती ही क्या, इससे हमको ज़र एक चीज़ समझ में आती ही क्या, दो important आपको मैं result बताता हूँ, सबसे पहली चीज़, reversible adiabetic process में, reversible adiabetic process में, delta s surrounding 0 होगा, और irreversible adiabetic process में, irreversible adiabetic process में भी delta s surrounding 0 होगा, ठीक है, reversible adiabetic process में, delta s surrounding 0 था, और delta s system भी 0 था, delta s system भी 0 था, reversible adiabetic process में, delta s system भी 0 है, delta s surrounding भी 0, तोनों 0 है, लेकिन irreversible adiabetic process में, delta s surrounding तो 0 होगा, तो delta s surrounding तो 0, लेकिन delta s system positive होता है, और सुलीचे, reversible adiabetic में, sorry, reversible isothermal में, reversible isothermal process में, delta S system plus delta S surrounding का जो total समय वो 0 होता है, reversible isothermal process में, delta S system plus delta S surrounding, इनका जो total समय, sir, वो हमारा 0 होता है, यह important से derivation है, जो कहां से आते हैं, सीरे सीरे value रख कर के आते हैं, बर they are very, very, very important, they are very, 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 very important, they are very, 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 very important, ठीक है, सबसे पहले चीज, reversible process में, delta S total 0 होगा, reversible process में, delta S total 0 होगा, reversible process में, delta S 0 है, reversible process में delta is zero है, delta is total, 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 reversible isothermal में न system वाला zero है न surrounding zero है, लेकिन total zero है, reversible adiabatic में, numerically, delta is total तो zero हो गई होगा, surrounding भी zero था और system भी zero है, irreversible में ऐसा नहीं है, irreversible में क्या है बता रिया, ठीक है, तो यह कुछ facts है, जो कि directly हम देखते हैं कि कई जगों पर use होते हैं, और इनके derivation मैं कराने में interested नहीं हूँ, लेकिन अगर आप करोगे, एकदम बिंदास आ जाएगा, वही बस सीदे सीरे formula लगाना है, 2.303 NCVL, जो formula है, उससे निकालोगे, इस सब आ जाते हैं, ठीक है, तो यह हमारे result होते हैं, and they are very very crucial, advance की सर, multiple options, correct follow में तो सर दिये, जान है, इस cement में जान है, बरला cement, इस cement में जान है, अब मुझा cement, इस cement में जान है, बहुत अची बात, ठीक है सर, तो पहली चीज़ क्या, कभी भी ideal gas से आप बिंदास ये formula लगाई है, पहली चीज़ क्या, अगर ideal gas से आप बिंदास से ये formula लगाई है, ideal gas में बिंदास ये formula लगाऊ, चाहे reversible, irreversible, कुछ भी हो, बिंदास ये formula लगाऊ, इस formula के ये कुछ simple result है, ठीक है, delta surrounding निकालना है, बिंदास ये formula लगाऊ, कोई integration है, सीदा सीदा ये, इन दौनों formula के result हमाई पास ये निकल करके आते हैं, बहुत अची बात, अगली चीज, in case of metal, बिटा अगर मा लीजे सवाल में हमाई पास metal है, लोहे का piece है, aluminium का piece है, हमाई पास पानी है, in case of metal, in case of water, non-ideal gas है, तो क्या करेंगे, तो entropy change कैसे निकालेंगे, तब NCV वाला formula गलत हो जाएगा, तो कैसे entropy change निकालेंगे, तो in those cases, delta SAB, बराबर DQ reversible upon T, और चुकि हमारे बच्चों ने, हमारा पिछला वीडियो देखा था, पिछला वीडियो किसके उपर था, heat capacity के उपर, तो बच्चों को यारे सर, heat निकालने का formula क्या होता सर, NCDT, हमारे बच्चों को यारे सर, molar heat के पैस्टी से delta Q निकाल सकते हैं, molar heat के पैस्टी से delta Q निकाल सकते हैं, delta Q का formula क्या होता है, NCMDT, अब बटा इसको अगर हम integrate करेंगे, N constant है, molar heat के पैस्टी भी constant होती है, dt upon t का integral ln t हो जाएगा limit रखेंगे ln tb upon t a ln की जागे पर base 10 रखेंगे तो 2.303 n cm log base 10 tb upon t a यह सर्जी यहाँ पर सीन है तो delta s ab बराबर this सर्जी delta s ab सीन होगा तो entropy change in case of non-ideal Gas system सरम को इस तरह सर्म को यहा पर निकालना होगा बहुत अच्छी बात है नोट siitä कि उस्थरम में entropy तरह से इस तरह से सर्म को यहां पर निकालना होगा कि नॉन आइडियल गैस सिस्टम के लिए हमको सरे इंट्रॉपी चेंग इस तरह से स्थरम को निकालना होगा ठीक है सरे बहुत अच्छी बात है कि पिता कई बार क्या होता है कि सर हमारे पात से ट्राइंशन होता है कि ऊपढ़ बच्छ भर वहां पर क्या होता है अगर मालू कोई भी सबसेंच जब मेल्ट आउट होता है तो मेल्टिंग के दौरान क्या होता है उसका टेंप्रेचर कॉंस्टेंट होता है लेकिन उसकी पोटेंशियल एनर्जी बदलती है melting के दवरान क्या होता है? टेंपडस सेम रहता है लेकिन उसकी potential energy उसकी physical state बदलती है तो potential energy में change आता है तो वहाँ पर भले ही बेटा temperature constant है but energy सर वहाँ पर लगती है चाहिए अब वह जो energy कहा जाती सर रो इंट्रॉपी चेंज करने में जाती है जैसे कोई solid liquid में जा रहा है रहा है sorry entropy बढ़ रही है solid liquid में जा रहा है entropy बढ़ रही है वहाँ पर यह formula नहीं लगा सकते हो क्योंकि यह formula यह तो entropy change 0 आएगा वहाँ पर सर टेंप्रेचर कॉंस्टेंट होता है ठीक है तो फेस चेंज के दौरान सर जो डेल्टा एस एबी होगा मतलब हम कह सकते हैं कि MELTING हो रही है या फिर मतलब को fusion भी कहते हैं और या फिर vaporization हो रहा है तो उस दोरान सर क्या होता है है वहां पर सर यह फॉर्मल लगेगा वो integration के भाहर चला जाएगा यह सर बेटा dq हो जाएगा और ultimately यह delta q ab upon t हो जाएगा वहाँ पर सर यह formula लगेगा तो melting अगर हो रही है तो melting point का temperature denominator में लेना है और उस melting के दुरान तुमने कितनी heat दी वो तुमने से रखना है मालो vaporization हो रहा है तो vaporization में boiling point आपने temperature यहां रखना है और उस vaporization के दुरान तुमने कितनी heat दी वो तुमने numerator रखना है तो that's how you are going to calculate क्योंकि melting और vaporization के दौरान यह reverse हो रहा है उन दौनों process के दौरान temperature is constant ठीक है तो वहाँ पर सर integration में temperature बाहर चला जाएगा तो यह बेटा मोटे मोटे तौर पे सर हमको देखे changes आते हैं entropy को calculate करने के लिए ठीक है सर तो बेटा सारा खेल क्या था entropy क्या है entropy का क्यों हम लोग पढ़ रहे हैं क्योंकि है जिसने में spontaneity check कर सके कि कोई चीज spontaneous है या नहीं है entropy entropy चीज की specific depend करती है सारे point बताते है entropy calculate कैसे करोगी यह भी बता दिया ठीक है बस इतना ही सत्य है अब इस सत्य को मैं चाहें एक घंटे में पढ़ाओ जैसे कि हम लोग आई जो lecture around एक घंटे का हो गया या फिर मैं इस सत्य को बेटा मैं आपको 5 घंटे में पढ़ाओ अल्टिमेटली खेल इतना ही है और इसके अलावा कुछ भी बेटा थियोरी नहीं है यह मैं आपको guarantee के साथ दे सकता हूं नहीं मेंस में होगी ना एडवांस में होगी ना नीट में होगी बस बेटा सचा ही इतनी है अब चुकि यह सेशन अपना देखिए एक घंटे का हो गया है और मैं किसी भी अपने वीडियो लेक्चर को एक घंटे से उपर नहीं ले जाना चाहता हूँ, क्योंकि मेरे ये जो वीडियो हैं, ये आपकी कोचिंग के एक्स्ट्रा है, मुझे पता है, आपके उपर सा देखिए, बहुत बड़ा सा लोड रहता है, आपके उपर बहुत लो इस टीचर से पढ़ रहो, बहुत अच्छे टीचर हैं, साल भर से उनसे पढ़ रहो, उनकी रिस्पेट करो, उनको पढ़ते रहो, लेकिन अगर आपको मेरी जरुवत है, तो आप उस classes के अलावा इन classes को कड़िए, लेकिन ये classes, they are not the ultimate thing, ये classes को देख करके आपका इजहीं म का ये गलत है, और मैं कभी भी, जभी भी पढ़ाया हूं, जहां कभी भी पढ़ाया हूं, मैंने वहाँ पर बिटा पढ़ाते समय जोट नहीं बोला, ठीक है, इसी समझ देजिए, तो ये सच्छाई सर, आप सुचों की सर, ये वीडियो लेक्शर देख करके आपका सवाल करने पड़ेंगे, लेकिन, लेकिन, पहले information तो पता हूं नहीं चीज़, तो मैंने आपको ये information दे दी है, कल मैं आपको इसके कुछ सवाल कराऊंगा, जेए मेन एडवांस के कुछ सवाल कराऊंगा, इंट्रॉफी के सारे सवाल कराऊंगा, में इस एडवांस, नीट सब कुछ आपको clear करवा देंगे लेकिन वीडियो लेक्चर देखने के बाद जैसा मैं हमेशा कहता हूं जब तक self study नहीं करोगे जब तक खुद से pen चला के सवाल नहीं करोगे जब तक खुद से answer नहीं आएगा तब तक सर confidence नहीं आएगा ठीक है सर यह चीज़ तो हम आपका बहुत ज़्यादा समय नहीं लेंगे इस session को करते हैं यहीं पर समाप कल आपको entropy के question answers upload करा देंगे और उसके बाद enthalpy and then हम लोग thermo chemistry पर आएंगे देल्टा जी तो बहुत ही जल्दी हम लोग इस thermodynamics के पूरे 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 पार्ट को बेटा cover up कर देंगे and then we will move on to equilibrium ठीक है schedule पर सर काम करना है इसा schedule पर देखी काम करना है कि किस तरह से अपने यूट्यूब की जर्नी को synchronize करें जेई का syllabus आ चुका है बेटा बहुत ही जल्दी सब कुछ एकदम clear cut हो जाएगा आप मत करिए बस schedule पर काम चल ला है चीज़े बहुत ही जल्दी सर आपको पूरा schedule मिल जाएगा कि किस तरह से हम लों के आगे video lectures आएंगे और आप हमसे क्या-क्या आप expect कर पाएंगे ठीक है ब चोटे-चोटे concepts एक-एक मिनिट में सर आपको revise करवा देते हैं ठीक है तो सारी चीज़े synchronize कर रहे हैं बड़ एक single one-man army है तो थोड़ा सा बीटा flaws है उन flaws पर भी काम चल ला है और कोशिश करते हैं कि पूरा इसको एकदम बढ़ियां synchronize करें आप लों का feedback बहुत अच्छा आप थमनेल पर काम करिए ऐसा करिए वैसा करिए बहुत ही बहुत प्यार बहुत अपना पंसा है चीज़ें उस पर भी सदिके पूरा सब कुछ है ठीक है थैंक यू सो मच थैंक यू सो मच बस एक ही चीज़ कह सकते थैंक यू ठीक है चले भाई थैंक यू सो मच अगादकना